गाइज आज की वीडियो में मैं आपको Facebook अकाउंट का पासवर्ड रिकवर करना सिखाने वाला हूं, क्योंकि गाइज जब आपका अकाउंट में किसी का जीमेल ऐड हो जाता है और आपके जीमेल पे कोई भी ओ टी पी Facebook नहीं भेज रहा है, ऐसे में क्या आप अपने अकाउंट का पासवर्ड रिकवर कर सकते हो, फॉरगेट कर सकते हो, रीसेट कर सकते हो या नहीं। सो जब कोड नहीं आएगा, ओ टी पी नहीं आएगा, तो आप अपने पासवर्ड को कैसे रिकवर करोगे? ये तो बिल्कुल भी पॉसिबल नहीं है। लेकिन गाइज एक Trick है जिसको लगा करके आप अपने पासवर्ड को रिकवर कर सकते हो। चलिए गाइज लाइव प्रूफ के साथ आपको लाइव समझा देता हूँ। सो गाइज अपने पासवर्ड को रिकवर करने के लिए आपको सेम टू सेम Trick को अप्लाई करना है, सेम टू सेम मेथड आपने ट्राई करना है। जैसे ही आप मेथड को, Trick को ट्राई करोगे तो आपका पासवर्ड हंड्रेड परसेंट रिकवर हो जाएगा। बेशक उस अकाउंट में, आपके अकाउंट में किसी दूसरे पर्सन के जीमेल नंबर वगैरह ऐड क्यों ना हो। यहाँ पर एक जीमेल और उसके नीचे मैंने एक पासवर्ड यहाँ पर डाला है, क्योंकि यही अब तक मेरे अकाउंट का पासवर्ड और जीमेल था। लेकिन यहाँ पर मेरा पासवर्ड जो है ना इनकरेक्ट Facebook यहाँ पर दिखा रहा है। मैं अब यहाँ पर ट्राई अनदर वे पे जब क्लिक करूँगा तो यहाँ पर जो जीमेल होंगे वो अदर पर्सन के होंगे। यहाँ पर मेरा जीमेल शो नहीं हो रहा है, जो जीमेल है वो अदर पर्सन के मतलब शो हो रहा है। जैसे कि आप देख रहे हो डिस्प्ले पे नंबर वगैरह उसका है और मतलब अकाउंट हमारे पास लॉगिन नहीं है, तो ऐसे में पासवर्ड रीसेट करना मतलब आसान है या डिफ़िकल्ट है। हालांकि मेरा एक जीमेल यहाँ पर लगा हुआ है, लेकिन Facebook इस पर कोई भी ओ टी पी, कोई भी कोड, किसी भी प्रकार का कोड Facebook नहीं भेज रहा है। ये काफ़ी दोस्तों के साथ मतलब बहुत बड़ी प्रॉब्लम आ रही है कि उनको Facebook ओ टी पी ही नहीं दे रहा है। तो ऐसे में आप अपने अकाउंट का पासवर्ड कैसे रिकवर कर सकते हो, कैसे रीसेट कर सकते हो, वीडियो आखिर तक देखनी है मेरे भाई। अगर आप स्किप कर करके देखोगे तो आपको कुछ भी समझ में नहीं आएगा। थोड़ा छोटा सा आ, मतलब वीडियो हो सकता है, आठ मिनट प्लस हो सकता है, बट मैं आपको रिकमेंड करूँगा कि भाई पूरी वीडियो देखना, हर स्टेप को सही से फॉलो करना, कोई भी स्टेप मिस मत कर देना। हमारे जीमेल पे कोई भी ओ टी पी, कोई भी कोड Facebook नहीं भेज रहा है। हालांकि जीमेल एक हमारे पास है, मैंने किसी दोस्त को अपने मतलब गेम को खेलने के लिए आईडी पासवर्ड दिया था, लेकिन उधर से उस बंदे ने जीमेल वगैरह नंबर वगैरह अपने ऐड कर लिए, लेकिन मेरे जीमेल को रिमूव नहीं कर पाया। तो ऐसे में अब मेरा पासवर्ड मेरे पास है ही नहीं और मैं ना ही फॉरगेट कर पा रहा हूँ, ना ही रीसेट कर पा रहा हूँ। तो अब सुन लो ध्यान से कि आप कैसे कर पाओगे ये सारा काम आपके पास अब कैसे होने वाला है। तो अब आपको सिंपली अपने मेल पे आ जाना है। अगर आपका जीमेल था या फिर फेक मेल था, कोई भी मेल था, तो अब आपको यहाँ पर एक मतलब नोटिफिकेशन को चेक कर रहा है कि आपने लास्ट पासवर्ड चेंज कब किया था, एक दो तीन चार पाँच, जब भी आपने पासवर्ड को चेंज किया होगा तो उसके नोटिफिकेशन को ओपन करना है। यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा this was not me, सिर्फ पासवर्ड चेंज के नोटिफिकेशन को आपने ओपन करना है और किसी भी नोटिफिकेशन को ओपन नहीं करना है। तो अब आपको पासवर्ड चेंज में this was not me का ऑप्शन मिलेगा, आपको यहाँ पर क्लिक करना है, किसी एक ब्राउज़र को मतलब सेलेक्ट करना और उसके बाद आपको this was me, this was me और this was someone else second option को चूज करना है, क्लिक करना है। एंड गाइज जैसे आप सेकंड ऑप्शन को चूज करोगे, क्लिक करोगे तो आपका जो अकाउंट है इस तरीके से आ जाएगा। मतलब आपको अपने अकाउंट को सिक्योर करने के लिए Facebook बोलेगा, आपको गेट स्टार्टेड पर क्लिक करना है और आपका जो अकाउंट है वो सिक्योर होना स्टार्ट हो जाएगा। उसके बाद कीप your account secure, उसके बाद आपके पास न्यू पासवर्ड क्रिएट करने का ऑप्शन आ जाएगा, लेकिन यहाँ से आप कोई भी पासवर्ड क्रिएट नहीं कर पाओगे। आपको you can not make this change at the moment वाली प्रॉब्लम देखने को मिल जाएगी, क्योंकि जब ओ टी पी नहीं आ रहा तो ऐसे में हम अपने पासवर्ड को रीसेट भी नहीं कर पाएंगे। तो अब आप क्या करोगे कि आपका पासवर्ड आपसे रीसेट हो जाए। हालांकि मेरा अकाउंट लॉगिन हो चुका है, क्योंकि जिस ब्राउज़र में Facebook ने मेरे को रीडायरेक्ट किया मैं उस ब्राउज़र में जाकर के M dot Facebook dot com site से जाकर के अपने अकाउंट अकाउंट को डायरेक्ट यहाँ पर शो करवा सकता हूँ। प्रिंस मिश्रा के नाम से अकाउंट है और ये अकाउंट मेरे मतलब ब्राउज़र में लॉगिन हो चुका है। अब मेरे को चाहिए इसका पासवर्ड, उसके लिए मेरे को क्या करना पड़ेगा, सबसे पहले मैं आपको दिखा देता हूँ। सेटिंग वाले ऑप्शन में जा करके see more in account center and guys उसके बाद मतलब personal detail, personal detail, contact info, और यहाँ पर जो जीमेल वगैरह लगे हुए हैं वो दूसरे बंदे के हैं, नंबर वगैरह उसको लगे हुए हैं। सिर्फ एक जीमेल मेरा लगा हुआ है अजीत सेवन फाइव थ्री वाला। जी गाइज, अब मेरे को सिर्फ पासवर्ड चाहिए, पासवर्ड ही मेरे को रिकवर करना है। बाकी वीडियो मतलब और भी आएंगे इसी से रिलेटेड। सबसे पहले हम यहाँ से एक Instagram का अकाउंट उस बंदे ने लगा रखा है, हम इसको रिमूव करेंगे ताकि वो कोई भी गड़बड़, कोई भी हेरा फेरी हमारे अकाउंट के साथ ना कर पाए। हमने उसके Instagram को यहाँ से रिमूव कर दिया है, तो यहाँ से रिमूव हो रहा है। आपको पता ही होगा कि Instagram का अकाउंट कैसे आप किसी का भी अपने Facebook से रिमूव कर सकते हो। Instagram का अकाउंट यहाँ से रिमूव हो चुका है और कॉन्टैक्ट इन्फो में आने के बाद यहाँ पर एक मेल वगैरह, एक नंबर वगैरह, अगर मैं इसको रिमूव करने की बात करूँ तो यहाँ पर रिमूव करते वक्त, डिलीट करते वक्त मेरे को you can not make this change at the moment ये प्रॉब्लम देखने को मिलती रहेगी। तो आपको अपने ऑफिशियल Facebook में आ जाना है। ऑफिशियल Facebook में आने के बाद सबसे पहले आपको अपने अकाउंट को फाइंड करना है। जी हाँ, जो भी आपके अकाउंट पे जीमेल है, आपका जीमेल लगा हुआ है, अपने जीमेल को यहाँ पर पेस्ट करना है। पेस्ट करने के बाद आपको कंटिन्यू करना है। कंटिन्यू करने के बाद आपका Facebook का अकाउंट यहाँ पर सर्च हो जाएगा। जैसे ही आपका Facebook का अकाउंट यहाँ पर सर्च होता है तो आपको ओ टी पी वगैरह तो नहीं आने वाला। आपको second option get code via Facebook notification, यहाँ पर क्लिक करके आपने कंटिन्यू करना है। एंड गाइस जैसे आप यहाँ पर कंटिन्यू करोगे तो ओ टी पी एक कोड आपके जीमेल वगैरह पे कहीं पे नहीं जाने वाला, क्योंकि अब आपके पास आपका Facebook लॉगिन हो चुका है। तो इसलिए आप अपने लॉगिन वाले ब्राउज़र में जाइए, इसके नोटिफिकेशन को आप ओपन कीजिए। यहाँ पर आपको एक लॉगिन कोड करके एक नोटिफिकेशन आया होगा, इस लॉगिन कोड को आपने रीड करना है और इस बॉक्स में डाल देना है जहाँ पर आपसे कोड वगैरह मांग रहा है। तो कोड वगैरह डालने के बाद आपने कंटिन्यू करना है। एंड गाइस कंटिन्यू करने के बाद अब आपको न्यू पासवर्ड क्रिएट करने का ऑप्शन मिल जाएगा। तो यहाँ से आपके Facebook के लिए पासवर्ड क्रिएट हो जाएगा। जैसे आप यहाँ से न्यू पासवर्ड डाल के इसको कंटिन्यू करोगे तो आपका you can not make this change वाला जो प्रॉब्लम था वो यहाँ से फिक्स हो जाएगा। आपको कोई भी प्रॉब्लम, कोई भी एरर ऐसा देखने को नहीं मिलेगा। सो, अब हमारे पास हमारे Facebook अकाउंट का पासवर्ड आ चुका है। रही बात उस बंदे के जीमेल की, उस बंदे के नंबर की, तो उनको हमें रिमूव करना है। तो रिमूव करने के लिए सबसे पहले अब हमें क्या करना पड़ेगा, उसको देखो रिमूव करने के लिए हमें जो Trick लगाना होता है वो हमारे पास लास्ट और फाइनल Trick एक ही बचता है कि हम अपने अकाउंट को लॉक कर पाएँ। लेकिन गाइज कुछ बंदे ऐसे हैं जो अपने Facebook के अकाउंट को लॉक भी नहीं कर पाते हैं। तो भाई लॉक करना भी बहुत ज़्यादा डिफ़िकल्ट है, ये मेथड भी बहुत हार्ड हो चुका है। हम अब अपने Facebook के अकाउंट को लॉक भी नहीं कर सकते। लेकिन गाइज इस वीडियो में मैं आपको सब कुछ सिखा दूं, सब कुछ बता दूं, ऐसा पॉसिबल नहीं है। अगली वीडियो में, नेक्स्ट वीडियो जो हमारा आएगा उसमें मैं आपको अकाउंट में अकाउंट को लॉक करना सिखाऊंगा और जो जीमेल वगैरह दूसरे बंदे के लगे हुए हैं उनको रिमूव करना सिखाऊंगा और थर्ड अपने अकाउंट को सिक्योर करना सिखाऊंगा। क्योंकि गाइस जब हम अपने अकाउंट को लॉक करने के लिए कोई भी नेक्स्ट जीमेल वगैरह ऐड करते हैं तो अब जब पासवर्ड रीसेट करने में इतना बग आ रहा है, इतना ग्लिच हमें मतलब फेस करना पड़ रहा है, तो हमारा जो जीमेल नेक्स्ट जीमेल हम ऐड करेंगे तो उस पर कोई भी O T O T P वगैरह नहीं जाएगा और ना ही कोई ऐड जीमेल ईमेल करके कोई नोटिफिकेशन जाने वाला है। तो वीडियो को लाइक करो, शेयर करो, चैनल को सब्सक्राइब करो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक जय हिंद, वंदे मातरम।